Hello friends, welcome to my channel Saas Bahu aur duniyadari. आज मैं आ चुकी हूँ एक नई रेसिपी के साथ जो कि बहुत ही कम समय में बहुत ही कम तेल में बनकर रेडी हो जाएगा। ये बहुत ही टेस्टी और बहुत ही यमी रेसिपी। जी हाँ, जो लोग कम तेल खाना पसंद करते हैं ये रेसिपी उनके लिए। वैसे तो Suji ka upma हर घर में बनती है, लेकिन आज मैं बताने वाली हूँ अपने तरीके से, जैसे कि मैं अपने घर में बनाती हूँ। इस रेसिपी को आप गर्मी ठंडी कभी भी खा सकते हैं, लेकिन ठंडियों में इसे खाने का अलग ही मज़ा है, क्योंकि भरपूर हरी सब्जियां मिलती हैं और मनपसंद सब्जियां डाल के इसे बना सकते हैं और ये हर एक किसी का फेवरेट होता है। तो आज मैं बहुत ही आसान तरीके से बताने वाली हूँ ये Suji ka upma. ये मेरे घर में सबको बहुत ही ज़्यादा पसंद है, बहुत ही हेल्दी होता है, मतलब टेस्टी होने के साथ साथ। तो आप इस रेसिपी को अपने घर पे बना के इंजॉय कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है सूजी, एक कटोरी। सूजी एक ऐसा चीज़ है जि-, जितना भी कम लो वो ज़्यादा ही हो जाता है। तो एक कटोरी मैंने सूजी ले लिया है, यानी कि तीन से चार लोगों के लिए। और इसे दो चम्मच मैंने घी पहले ही गर्म कर लिया था, उसमें डाल के अच्छे से मतलब गोल्डन होने तक भूनना है। भूनने में कोई भी कंजूसी नहीं चाहिए। यहाँ पे हमारा सूजी बढ़िया अच्छे से गोल्डन हो चुका है। इस तरीके से अब हम इसको निकाल लेंगे। दोस्तों, जिन लोगों की ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा जो लोग पहली बार आए हैं, ताकि हर एक नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंचती रहे। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है सब्जियों को। सब्जियाँ आप अपने मन से ऐड कर सकते हैं और जो मैंने सब्जी है उसमें से स्किप भी कर सकते हैं। तो टमाटर ले लिया है, फूल गोभी ले लिया है, पत्ता गोभी, प्याज, मिर्च, अदरक और मटर। वैसे तो अभी मैंने फ्रोज़न लिया है, मार्केट में आ रहा है वैसा हरा, वो भी डाल सकते हैं। और भी राई तो बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये हमने ले लिया दो चम्मच सरसों का तेल और डाला है आधा चम्मच जीरा और राई, दोनों को अच्छे से चटकने देते हैं। मतलब राई ज़रूर डालिएगा, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। मैंने कहा ना, मैं अपने तरीके से आपको बता रही हूँ, अगर आप नहीं डालते हैं तो डाल लीजिएगा। यहाँ पे डाल दिया अदरक और हरी मिर्च लंबे में काट के आप कोई भी ऐसे ही मतलब डाल सकते हैं और अच्छे से इसको भी गोल्डन होने देंगे। फिर डाल दिया है एक बड़ा प्याज चॉप किया हुआ और इसे भी थोड़ा सा सौते होने देते हैं। इस तरीके से अल्टा पलटी करके अच्छे से पका लेना है। फिर सबसे पहले जाएगा, यानी कि सबसे हार्ड ये होता है, तो फूल गोभी को मैंने डाल के एक अच्छे से एक मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है। और फिर इस तरीके से चलाते हुए यहाँ पे फिर सेकंड नंबर पे मैं ऐड करूँगी मटर। आप सब्जियां अपने चॉइस के अकॉर्डिंग ले सकते हैं। अगर आप सब्जियां नहीं भी खाना पसंद करते हैं तो ऐसे भी बना सकते हैं। यहाँ पे मैंने ले लिया है आधा चम्मच हल्दी पाउडर। मसाले बहुत ही नाम मात्र का पड़ेगा। और आधे चम्मच धनिया पाउडर। तीखा खाना पसंद करते हैं तो लाल मिर्च ऐड कर लीजिएगा। और फिर जाएगा इसमें हींग, इससे अच्छा बहुत ही टेस्ट आएगा, महक भी आएगा और पेट के लिए भी बहुत ही अच्छा होता है। अभी मैं डालूंगी थोड़ा सा नमक, बाद में और ऐड करूंगी ताकि अच्छे से ये अच्छे से पक जाए और अच्छे से अल्टा पल्टी करके इस तरीके से सब्जियों को पका लेना। फिर थोड़ा सा नाम मात्र का जाएगा गरम मसाला।
अगर आप डालना चाहते हैं। और यकीन मानिए ये रेसिपी एकदम लाजवाब है, बहुत ही कम समय में, जैसे मैगी लोग कहते हैं कि दो मिनट में बन के रेडी हो जाएगा, तो ये तो कम ही समय में लगते हैं। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया पत्ता गोभी और एक बड़ा प्याज अच्छे से कटा हुआ, इन सबको भी अच्छे से पका लेंगे। यानी कि सब्जियाँ भी बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, बस हल्का सा सॉफ्ट हो जाए। ये देखिए हमारा सब्जी अच्छा से पक चुका है और अब यहाँ पे भुना हुआ जो हमने सूजी रखा है उसको यहाँ पे ऐड कर देना है। तो जैसा कि मैगी बनता है सेकंड नंबर पे ये नाश्ता बहुत ही जल्दी और बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी बन के रेडी होता है। मैं तो फिर कहूँगी अगर आप लोगों ने मेरे इस रेसिपी को लाइक नहीं किया, लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।
अब यहाँ पे सूजी और सब्जियों को अच्छे से मिलाते हुए एक मिनट तक अच्छे से पकाना है। अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे पानी। हमने यहाँ पे डेढ़ गिलास डाला है ताकि सॉफ्ट बन के रेडी हो। अगर आप सूखा खाना पसंद करते हैं तो एक ही गिलास डालिएगा, क्योंकि हमारे यहाँ लोग थोड़ा सा सॉफ्ट खाना पसंद करते हैं। तो थोड़ा सा नमक मैंने और डाल दिया है और अच्छे से पका लेंगे। और अगर आप बिल्कुल मतलब जैसे तहरी फरारी फरारी अलग अलग छिटके हुए पसंद करते हैं तो एक ही गिलास पानी डाल के अच्छे से दो मिनट के लिए ढक के अच्छे से रख दिया है। बहुत ही जल्दी सूजी पक के रेडी होता है। तो ये देखिए हमारा उपमा बनके टेस्टी सब्जियों से भरा हुआ और हेल्दी बन के रेडी हो चुका है। आप इस तरीके से अल्टा पल्टी करके आधे मिनट के लिए अच्छे से कुक कर लेंगे। पक चुका है लेकिन और भी अच्छे से भुन जाए। अब यहाँ पे मैंने कटोरी आपको इस तरीके से कोई भी ले लेना है, यानी कि सर्विंग भी आपको बहुत ही परफेक्टली आनी चाहिए। और थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लिया है ताकि चिपके नहीं। और इस तरीके से जो हमारा उपमा बना हुआ है इसको इसमें पाँच मिनट के लिए सेट होने देंगे। तो ये देखिए हमने इस तरीके से फैला लिया है। आप इस तरीके से अगर अपने घर में सर्व करेंगे खाने में तो टेस्टी रहेगा ही, देखने में भी बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव लगेगा। तो इस तरीके से उपमा को मैंने सर्व कर दिया है। आप भी इस तरीके से अपने घर में फैमिली और गेस्ट के साथ इस रेसिपी को एंजॉय कर सकते हैं। अगर आप फटाफट आपके पास कोई रेसिपी नहीं है या बहुत ही कम समय में बनाना है तो ये Suji ka upma ज़रूर बनाइएगा।
तो ये वीडियो यूज़फुल लगी हो, ये रेसिपी पसंद आई तो लाइक शेयर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।